यार यह वतन मेरे वतन मेरे की देखनी मूवी मूभी देखना देश बक्ति वाली लजना मीरे थोड़ी आत्मा सी विश्वास सी एउड़ी यह तुड़ी तूड़ है इससे में दिमाग ही बदल दिया पहली को जैए कि मैं है आज मैं को करते जिन्हों नहीं देखी जाकर देखो इसमें रंदीप उड़ा बनिया वीडी सावरकर यानिकी विनायक दामोदर सावरकर जो की में लीड में और अंकेता लोखांडे बनिया यमुना बाई जो कि उनकी वाइफ है वाई इसकी स्टोडी लाइन हो या स्क्रीन प्ले हो या फिर सब कुछ टॉप नौच है स्टार्टिंग में बता रहा हूं मतलब एक्सपेक्टेशन रखने की जूरत नहीं क्योंकि जो तुम सोचके जाओगे यह उससे कुछ ऊपर ही होगी एक एक नौच ऊपर ही है यह मूवी उससे और इतना बाकूबीर नहीं पाया है ना हर एक बॉलिवुड में कोई भी नहीं कर रहा है मिरको एक अक्टर बता दो जो इस लेवल की एक्टिंग दे पा रहा है है यह मेतरड एक्टर और हर बार जो जिस लेवल पर यह उस चीज को चीज करते है ना चाहे वो अपनी बोडी के साथ खेलना हो बोडी ट्रांस्वर्मेशन ह उस करेक्टर को प्ले करना हो उस करेक्टर को भाई यह अपने अंदर बसा लेता है और उसके बाद रूल प्ले करता है मतलब इस एज में कहलो या इस तरीके से कहलो भाई पता ही नहीं क्यों क्या कैसे करके बॉलिवुड के यह काम नहीं करते हैं वो इतना कमा लेते हैं जो जो यह मूवी थी थोड़ी सी स्लोती सेकेंड हाफ में यह बराबर कर चुकी थी ठीक है और इसने स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जो कनेक्शन बिठा रखा था था वो थ्रूआउट बैठा ही हुआ था तुम्हारे को एक इमोशनल राइड पर लेकर जाएगी यह मूवी जिदर तुम हर एक इमोशनल को फील करोगे चाहिए वो घुसा हो रेज हो कि ऐसा क्यों हुआ वो सब हर एक चीज़ तो फील करोगे पर्टिकुलर्ली अगर सीन बता हूं तो भाई जो यह जेल वाला सीन है इसके अंदर इनको कुछ अगड़म तगड़म बिठाया होता कोई दूसर एक्टर आया होता उसने इसकी लेनी देनी करी होती वो चल जाती इसके मुकाबले वो भी चाहिए वतन मेरे वतन जिसके कोई वो नहीं है ग्लैमर के नाम पर उसमें उसको डाल दिया सारा लिखान को पर यह बिचारी म करती है बागी कई सारी मूवी के मुकाबले ठीक है इसमें इन्होंने बिल्कुल क्लेर दिखाया है कि जो इस मुवी की थीम है ना वो यह निये कि कैसे इस देश को जाती है कि यह कि ना सिर्ब लिखा से बलकी बलीदान से और हिंसा से इन दोनों के दम पर भी अजादी मिली है तेरे सेजादी में काफी और भी लोग चुड़े थे जिनका या तो बली दंद गया या फिर जिन्होंने मार मूर खा के भाई वो जेल के अंदर बंद हुए वह भी सिर्फिशली क्योंकि ने इंसा का साथ दिया था और एक यह पता चल गया था कि यह डेंजरस में आप में पीर सावर का जिसके ओपर यह मूवी बनी है तो मतलब भाई यह मूवी देखोगे ना इसके साथ तुमारे को दो चीजों का फायदा होगा एक तुमारी हिस्ट्री स्ट्रोंग हो जाए कि दूसरा तुमारे फैक्स क्लियर हो जाएंगे अब मेरे को यह नहीं पता कि यह एं इसले काट रहो कि जो पहला पाट वीक हलका सा परा था उसके लिए बाकि अब इस पे आप लोगों को क्या लगता है वह आप कमेंट करके बता सकते हो बाई मेरी साइट से मस्ट वॉच है हौल में जाके देखो तुम उठीटी पे देखो जहां तुम अच्छा लगे तुम बहां देखो पर देखो जरूर क्योंकि यह मूवी वह देखने वाली और अगर तुमने एवतन मेरे वतन देखिए ना तुमने उस पर टाइम वेस्ट किया तो बहुत जाले कि वह वेस्ट नहीं है वह तुमने यूटिलाइस किया तो मेरी साइट से मस्ट वॉच है कर दो